मम्मा, जग्गू के पास बहुत प्यारी गाड़ी है, मुझे भी ऐसी गाड़ी लेकर देना खिलौनों में। बेटा, फिलहाल हाथ बहुत तंग है, तुम जानते हो मैं तुम्हें ऐसा महंगा खिलौना नहीं लेकर दे सकती। मामा, आप हर दफा यही कहती हैं, मुझे वही खिलौना चाहिए, मुझे नहीं पता। गुड़िया मेरी बच्ची, मैं तुम्हें ज़रूर वही वाली गाड़ी ले दूंगी, बस तुम थोड़ा सा सब्र करो। मुझे नहीं पता मामा, मुझे वही जग्गू वाली कार चाहिए, मुझे वही चाहिए, मुझे वही चाहिए। अच्छा मेरे बेटे, जिद ना करो, मैं कोशिश करूंगी, तुम रो तो मत गुड़िया। गुड़िया बहुत दुखी हो गई। उसके दोस्त उसे अपने खिलौनों से खेलने न देते। वो दुखी होकर घर से निकल पड़ी। जग्गू, थोड़ी देर के लिए मुझे अपनी गाड़ी दे दो, मैं इसे ख़राब नहीं करूंगी, अभी तुम्हें वापस कर दूंगी।
अरे चलो चलो फिर नाक वाली चिड़िया, मैं तो ना दूं तुम्हें अपनी गाड़ी।
मैं जब अपने खिलौने ले लूंगी, मैं भी तुम्हें खेलने दूंगी। आओ ना, मिल बांट कर खेलते हैं, मैं नहीं तोड़ूंगी इसे।
ही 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 ही, तुम ले ही ना लो कभी ऐसे खिलौने, गरीब चिड़िया, भागो यहाँ से।
जग्गू ने भी मुझे अपना खिलौना नहीं दिया। मिट्ठू के पास जाती हूँ, उसके पास भी तो गाड़ी है। मिट्ठू अपनी ट्रेन गाड़ी के साथ खेल रहा था। गुड़िया दूर बैठी उसे देखती रही, मगर उसे पता था वो भी उसे नहीं देगा।
अरे अरे, मुझ मैं जानता हूँ तुम मुझे देख रही हो, भागो यहाँ से, मेरी मम्मा ने मना किया है, मैं तुम्हारे साथ नहीं खेलूंगा गुड़िया।
गुड़िया दुखी होकर आकर झरने पर बैठ गई। वो बहुत दुखी थी कि ऐसा क्यों है, उसके पास खिलौने क्यों नहीं। काश मेरे बाबा भी जिंदा हो गए होते और मुझे भी ऐसे खिलौने लेकर देते। कहाँ से लाऊं मैं ऐसे खिलौने, मम्मा भी लेकर नहीं देती। गुड़िया रो रही थी कि अचानक उसे इधर रोशनी जाती दिखाई दी। उसने सामने देखा तो एक परी आ गई थी। आप कौन हैं और इधर कहाँ घूम रही हैं? मुझे लगता है आप सुंदर परी हैं, आप बहुत प्यारी हैं। हाँ गुड़िया, तुमने जिसे अपनी किताबों में पढ़ा, मैं वही सुंदर परी हूँ। वो परी तो दोस्तों की मदद करती थी, क्या आप मुझसे दोस्ती करेंगी? हाँ गुड़िया, आज से मैं तुम्हारी दोस्त हूँ और तुम जो बोलोगी मैं वही करूँगी। तो ठीक है, मुझे ढेर सारे खिलौने चाहिए और खाने पीने को भी सब कुछ चाहिए। ठीक है गुड़िया, तुम रो नहीं, तुम घर चले जाओ, तुम जो मांगोगी तुम्हें मिल जाएगा। ठीक है अच्छी परी, अब मैं घर जाती हूँ। आज से तुम मेरी दोस्त हुई ना। गुड़िया खुशी खुशी घर को चल दी ताकि वो अपनी माँ को भी बताए कि उसे परी मिली है।
अरे मामा, एक परी मेरी दोस्त बन गई है, मैं उसे जो भी बोलूँगी वो मुझे ला कर देगी। अच्छा ऐसा है तो उससे बोलो कि वो तुम्हें खिलौने ला कर दे। अच्छी परी मेरी दोस्त, मुझे वो जग्गू जैसी रेड गाड़ी ला दो, मुझे वो भी चाहिए। <laughs> गुड़िया, उससे बोलो तुम्हें गुब्बारे भी ला कर दे। जैसे गुड़िया ने बोला तो उसके सामने गुब्बारे और लाल गाड़ी आ गई। रानो चिड़िया ये देखकर बहुत हैरान हुई। ठीक है बेटे, मुझे यकीन हो गया, वाकई तुम्हारी परी दोस्त है। हाँ मामा, अब मैं जो भी मांगूँगी वो मुझे ला कर देगी, पर वो मुझे नजर आती है, आपको नजर नहीं आएगी। ठीक है बेटा, आप मुझसे अपने लिए नूडल्स और मेरे लिए पिज्जा मंगाओ। जैसे गुड़िया ने बोला, गुड़िया के लिए नूडल्स और मम्मा चिड़िया के लिए पिज्जा आ गया। आज दोनों माँ बेटी बहुत खुश थे, उन्हें उन्हें सब्र का फल मिला था। अगले दिन गुड़िया अपने खिलौने लेकर जग्गू के पास गई और उसने उसे दिखाए और कहा, आओ मिलकर खेलें।
अरे अरे गुड़िया, तुम्हारे पास ये खिलौने कहाँ से आए? तुमने ये सब कहाँ से लिया?
झरने से मुझे एक परी दोस्त मिली है, वो परी मैं उसे जो भी बोलती हूँ वो मुझे ला कर देती है।
हे हे गुड़िया, तुमने परी को दोस्त बना लिया? अरे तुम तो बहुत तेज निकली। अरे अरे मम्मा, वो जो गुड़िया नहीं है, रानू की बेटी, उसको एक परी दोस्त मिली है झरने से। वो जो बोलती है वो उसे ला कर देती है।
अरे मेरे बेटे जग्गू, वो रानो की पिद्दी सी लड़की तुम्हें बेवकूफ बना रही है, ऐसा कुछ नहीं होता ना परियाँ होती है।
अरे नहीं मम्मा, मैंने खुद देखा, उसने उसको गाड़ी और पता नहीं क्या क्या ला के दिया है। जो खाने को बोलती है वो भी ला कर देती।
अगर ऐसा है तो मेरे बच्चे, मैं भी आज झरने पर चले जाऊंगी, देख लूंगी कहाँ से परियाँ मिलती हैं। तुम फिक्र ना करो, मैं अभी जाती हूँ झरने। अरे झरने वाली परी, तुम कहाँ हो? तुम उस गुड़िया की दोस्त बन गई हो, मेरी भी दोस्त बन जाओ, मुझे भी सारी चीजें ला कर देना। अरे झरने वाली परी, कहाँ हो तुम? मुझे तुम नजर क्यों नहीं आ रही? जल्दी से मेरे सामने आ जाओ झरने वाली परी। परी जानती थी कि गोरी तो एक लालची कौवी है, उसने कौवी की पिटाई शुरू कर दी। अरे कौन है? अरे छोड़ो मुझे, अरे मुझे क्यों मार रही हो? मुझे छोड़ो, अरे परी की बच्ची मुझे छोड़ो। को उसके सब्र का फल मिला और गोरी को उसके लालच की सजा मिल गई।